गुड आफ्टरनून, आप सभी को मेरे वीडियो में स्वागत है। आशा है आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके सामने लाई बिल्कुल हेल्दी और गर्मियों के लिए स्पेशल। मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक कप Barley. इसको आप अपने शहर में क्या बोलते हैं, यहाँ पे हम इसे अपने यहाँ इसे Barley कहा जाता है, जो देखने में छोटे साइज़ के गेहूँ जैसे लगते हैं। तो गैस जलाकर अच्छे से Barley को धीमी आंच पर दो से तीन मिनट भून लेना है, ऐसे ही ड्राई रोस्ट कर लेना है। अब इसको गैस पर ही हम ठंडा होने छोड़ देते हैं। देखिए कलर बदल गए, बढ़िया सा फ्राई हो गए हैं। अब गैस को बंद करना है। कलर बदलने के बाद चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, फॉलो करें। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैं गैस बंद कर दी हूँ और ये पूरी तरह से ठंडा हो गया। देखिए दो से तीन मिनट इसे ड्राई रोस्ट किए, फिर ठंडा किए। अब एक मिक्सी जार लीजिए। अब इसे दरदरा सा पाउडर बनाना है हमें, तो इसके लिए पहले देख लीजिए ठंडा होने के बाद इसे हम दरदरा सा पाउडर बना लेते हैं। देखिए बारीक होने की ज़रूरत नहीं है, दरदरा चलेगा ये। ऐसा इस तरह से हो जाए तो काफ़ी होता है। उसके बाद आप आगे देखते हैं, फिर गै फिर से गैस जलाइए और बर्तन रखें। एक गिलास पानी डालें इसमें। आपको जितना बनाना है उतना आप डाल सकते हो। तो एक गिलास में बना रही हूँ, तो एक गिलास के लिए ज़रा सा साल्ट डाली और इस पाउडर को हम पूरा नहीं, सिर्फ दो चम्मच डालेंगे, इतना काफ़ी होता है। और गैस को मीडियम रखते हुए इसके सारे गुठलियों को खोलते हुए अच्छे से मिला लीजिए और इसे दो से तीन मिनट इसी तरह से बॉईल होने दे। बॉईल होके ठंडा होना है ये, तो इसे दो से तीन मिनट बॉईल करके पूरी तरह से ठंडा कर लीजिए। गुठलियाँ सारे खुलने के बाद ये अच्छे से बॉईल हो गया, अब ठंडा भी हो गया। अब इसे एक हम बाउल या ग्लास में लेते हैं। अब इसमें डालिए एक बड़ा स्पून कर्ड लीजिए दही, अच्छा गाढ़ा दही आपको जैसा मिलाना है। यहाँ पे जैसे कुछ मसाले वगैरह आप यहाँ पे मिला सकते हो, जैसे चाट मसाला वगैरह। आप यहाँ पे इसे स्वीट भी बना सकते हो। तो मैं इसे नमकीन बना रही हूँ, गर्मियों के लिए बहुत ठंडा है। अब देखिए अब ये रेडी है। अब इसे सर्व करते हैं। शरीर को बिल्कुल ठंडा देने वाला विटामिन और मिनरल से भरपूर है, गर्मियों को बहुत ही अच्छा है। Barley drink इसे ज़रूर बनाइए, सर्व करें, बच्चे बड़े सभी पसंद करेंगे। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए, like share. Thanks for watching, thank you.